Hello students, how are you? I hope you all will be fine. Welcome to my YouTube channel Kiran Poonia. Today we will draw a quadrilateral when two adjacent sides and three angles are known. जब हमें दो एडजेसेंट साइड्स गिवन होंगी और थ्री एंगल्स गिवन होंगे तब हम किसी भी क्वाड्रिलेटरल की कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे, आज हम ये कंस्ट्रक्ट करना सीखेंगे। Okay, our first question is construct a quadrilateral M I S T. M I S T एक क्वाड्रिलेटरल कंस्ट्रक्ट करनी है where M I is equal to 3.5 centimetre and I S is equal to 6.5 centimetre, angle M is equal to 75 degree, angle I is equal to 105 degree and angle S is equal to 120 degree. जब टू एडजेसेंट साइड गिवन है और थ्री एंगल्स, अब एडजेसेंट साइड कैसी होगी? एडजेसेंट साइड कौन सी होती थी? कॉन्टिन्यू। अब देखिए एडजेसेंट साइड होगी तो दोनों में एक कॉमन चीज जरूर मिलेगी। एम आई और आई एस दोनों में आई कॉमन है, मतलब आपकी दोनों एडजेसेंट साइड है, तो दोनों एडजेसेंट साइड गिवन है और तीन आपको एंगल्स गिवन है। तो ऐसी क्वाड्रिलेटरल की कंस्ट्रक्शन हम कैसे करेंगे? कंस्ट्रक्शन में आपको क्या करना है, जो भी साइड आपको गिवन है, सबसे पहले जैसे एम आई एस टी आपको क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करनी थी और एम आई साइड गिवन है तो आप उस एम आई को ड्रॉ करेंगे, ठीक है। एम आई कितनी थी? 3.5 सेंटीमीटर, तो आपने 3.5 सेंटीमीटर एम आई को ड्रॉ कर दिया। उसके बाद आपकी इन दोनों में से अगर एम पे एंगल है तो एम पे एंगल ड्रॉ कर दो, आई पे है तो आई पे ड्रॉ कर दो, ठीक है। अब आपको एम पे भी एंगल गिवन है, क्या गिवन था? 75, तो एम पे एंगल 75 था, 75 ड्रॉ करेंगे। और ड्रॉ कैसे हो गया 75? फर्स्ट आर्क जो लगती है आपकी 60 पे और सेकंड 120 पे, और उन दोनों के और 90 क्या होता है? 60 और 120 के बीच का, और 75 क्या होता है? 60 और 90 के बीच का। और ये पता कैसे चलेगा आपको कि 90 किन किन के बीच में आएगा? अब देखिए 60 और 120 ऐड करोगे क्या हो जाएगा? 180, और 2 से डिवाइड करो क्या आ गया? 90। तो 90 किस किस के बीच में बनेगा? 60 और 120 के मिड में। ऐसे ही 75 60 से बड़ा है, 90 से छोटा है, दोनों का ऐड कर लो, 60 प्लस 90 क्या हो जाएगा आपका? 150, 2 से डिवाइड करो क्या आ गया? 75। तो 75 किस किस के बीच का एंगल बनेगा? 90 और 60 के बीच का। तो आपने क्या किया, कंपास ओपन किया, ये हाफ आर्क लगाई, इस पे से जब फर्स्ट आर्क लगाओगे कंपास उतना ही ओपन रखना है, फर्स्ट आर्क 60 पे, सेकंड आर्क 90 पे, 120 पे, ठीक है। ये हो गया आपका 60 डिग्री, ये हो गया 120, और जो बिल्कुल स्ट्रेट जाता है, परपेंडिकुलर जाता है, वो होता है 90। तो ये हो गया आपका 90। आपने क्या किया, आपने जितनी भी आर्क ओपन की हुई थी जितना आपका कंपास ओपन किया हुआ था उससे आपने 60 से एक आर्क लगाई और फिर दूसरा 90 पे रख के एक आर्क लगाई, वो क्या बन गया आपका 75 डिग्री। तो इसमें से आप एक स्ट्रेट लाइन लेके जाएँगे जो 75 डिग्री का आपका क्या बनाएगी एंगल। अब सेकंड आपको आई का एंगल गिवन है तो आई पे बनाएँगे 105, जो बनेगा आपका 90 और 105 के बीच में। तो आपने क्या किया, 90 तक तो ड्रॉ कर लेंगे, 90 और 120 के बीच में सेम वही 90 पे रख के आर्क लगाई, 120 पे रख के आर्क लगाई, क्या बन गया आपका 105। स्ट्रेट इससे लाइन लेके जाएँगे। बट यहाँ पे आपको ये आप अपनी मर्जी से नहीं लेके जा सकते, क्यों? क्योंकि आपको I S given है। I S कितना है? 6.5। तो ये जो आई से आप लेके जाएँगे, आई से आप मेजर करके 6.5 सेंटीमीटर लेंगे, ठीक है। और 6.5 सेंटीमीटर पे पॉइंट क्या आ जाएगा? I S, ठीक है। क्या पॉइंट आएगा? एस। ये बन गया आपकी लाइन I S 6.5 centimetre. अब आपके पास जो गिवन था उसमें से एक एंगल ड्रॉ करना रहता है एस, जो है आपका 120 डिग्री। तो एस पे आप कंपास ओपन उतनी ही रखेंगे, तीनों में कंपास आप सेम ओपन रखेंगे, ये नहीं है कभी कम कर ली कभी ज्यादा कर ली, ठीक है। यहाँ कंपास रखा आपने, ओपन किया और 120 का एंगल कैसे ड्रॉ होगा? फर्स्ट सेकंड, सेकंड जो आर्क होगी वो बनेगी आपकी 120 डिग्री की, ठीक है। 120 डिग्री की जैसे ही आर्क बनी आपकी, आप स्ट्रेट लाइन ले गए, क्योंकि यहाँ पे तो आपको और कोई तो लाइन सेगमेंट गिवन ही नहीं था, ठीक है। स्ट्रेट लाइन ले गए आप। अब आपकी ये 75 वाली लाइन जो थी वो और ये जो एस एंगल वाली लाइन है जहाँ पे मिलेंगी वहीं पे अपनी क्वाड्रिलेटरल कंप्लीट हो जाएगी। और वो पॉइंट क्या बनेगा, जो आपका लास्ट पॉइंट रहता था वो टी नहीं गिवन था, तो ये बन गया आपका टी पॉइंट। अब आपके पास इस क्वाड्रिलेटरल में थ्री एंगल्स हैं और टू साइड्स हैं। बाकी अगर आपको टू साइड्स और जो फोर्थ एंगल है वो बताना हो तो कैसे बताएँगे? क्वाड्रिलेटरल में इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है? 360। तीन पता है आपको, तीन का सम कितना आया यहाँ पे? 75 plus 105, 180, 180 plus 120 is equal to 300। 360 में से 300 के एंगल आ गए तो कितना एंगल बच गया आपके पास? 60 डिग्री। तो ये जो फोर्थ एंगल होगा ये कितने डिग्री का होगा? 60 डिग्री का होगा। अब आपको करनी है इन लाइन सेगमेंट की मेजरमेंट। तो लाइन सेगमेंट की मेजरमेंट क्या रहेगी आपके पास? ये लाइन सेगमेंट आपके पास आया है 3 सेंटीमीटर, आप स्केल से मेजर करके लिख सकते हैं, ठीक है। And this line segment is of nine centimetre. ये लाइन सेगमेंट आया आपका नाइन सेंटीमीटर का। तो ये आपकी क्या बनेगी? रिक्वायर्ड क्वाड्रिलेटरल। कैसे करेंगे? पहले तो जो कॉमन एम आई है, जैसे एम आई साइड ही आप क्या कर लेंगे, जैसे एम आई एस टी आपको क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करनी थी तो एम आई साइड गिवन है तो एम आई ही ड्रॉ कर लेंगे। उस पर जो जो एंगल आपको बताए गए हैं वो ड्रॉ कर लेंगे। एक और जो साइड बताई है वो साइड उतनी ही लॉन्ग आप ड्रॉ करेंगे, लेकिन पहले एंगल ड्रॉ करेंगे उसके बाद लाइन ड्रॉ करेंगे। ठीक है, यहाँ तक आ गया आपका, ये बन गया, ये दो एंगल बन गए। ठीक है, उसके बाद ये एंगल की जो लाइन थी और ये एंगल की जो लाइन थी आपकी, ये जहां मीट करेंगे वो आपका फोर्थ पॉइंट बनेगा। क्वाड्रिलेटरल हो गया आपकी कंप्लीट। अब आपको बताना है उसकी दो साइड जो बचेगी वो कितने सेंटीमीटर की है एंड जो एंगल है वो। तो आप तीनों एंगल का सम करके टोटल में से सब्ट्रैक्ट कर दो, क्या आ जाएगा फोर्थ एंगल, एंड लाइंस को आप लाइन सेगमेंट को मेजर कर दो तो आपका लाइन सेगमेंट की लेंथ आ जाएगी। ओके, ये क्या बन गई आपकी रिक्वायर्ड क्वाड्रिलेटरल। कंस्ट्रक्शन में आपको कुछ नहीं करना, ओनली यही लिखना है। पहले आपने क्या ड्रॉ किया, उसके बाद क्या ड्रॉ किया है। Draw M I three point five centimetre and I S six point five centimetre. आपने एंगल ड्रॉ किया, आई फिर एस ड्रॉ किया, फिर एम ड्रॉ किया और आपकी रिक्वायर्ड क्या आ गई, जो क्वाड्रिलेटरल थी वो आ गई। ठीक है, थैंक यू क्लास।